नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत करते हैं YouTube channel Job Alert Guru में। और आज हम बात करने वाले हैं भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत अब तक कितने परिवारों को कितने रुपए दिए जा चुके हैं। दोस्तों हम आपको बताएंगे अपने jio mobile में किस तरह से आप अपना भामाशाह वॉलेट या फिर भामाशाह ऐप है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों हम आपको ये भी बताएंगे कि भामाशाह वॉलेट अगर आपसे इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो आप कौन-कौन से ऐप दूसरे हैं वो इंस्टॉल कर सकते हैं और किस तरह से आप उन पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी प्रकार की लेटेस्ट योजनाओं के वीडियो आपको मिलते रहें और इस वीडियो को लाइक करें। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि अब तक टोटल कितने परिवारों को इस योजना का लाभ दिया जा चुका है और कितने परिवारों को लाभ दिया जाएगा। दोस्तों राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत अब तक बानवे लाख एनएफएसए परिवारों के खाते में पहुंचा दिए गए हैं। भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत टोटल गेहूं मिलने वाले जितने भी परिवार हैं उनके खाते में बानवे लाख रुपए हैं वो ट्रांसफर कर दिए गए हैं। पहली किस्त पाँच सौ रुपए, पाँच सौ रुपए के हिसाब से बानवे लाख रुपए गेहूं मिलने वाले परिवारों के खाते में ट्रांसफर कर दिए गए हैं, भेज दिए गए हैं। और अब हम बात करते हैं दूसरी किस्त। तो दोस्तों भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत छह लाख रुपए एनएफएसए परिवारों के खाते में दूसरी किस्त है वो छह लाख रुपए, छह लाख रुपए वो भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत परिवारों के खाते में पहुंचा दिए गए हैं जिनको गेहूं मिलते हैं। और अब हम बात करते हैं कि भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत जो आपको jio mobile मिलता है उनमें कौन सा ऐप इंस्टॉल करना है, या फिर आपके पास पुराना मोबाइल है, अपने पहले से एंड्रॉयड मोबाइल है, उनमें भी आपको ऐप इंस्टॉल कर आप भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत जो आपको हजार रुपए दिए जाते हैं वो ले सकते हैं। दोस्तों अपने पुराने मोबाइल में भी आप अगर आपको पहली किस्त मिल गई और दूसरी किस्त है वो आपको एक ऐप इंस्टॉल करने से मिलेगी, तो आप भामाशाह वॉलेट इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर भामाशाह इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको अपने jio mobile में, आपने जो jio mobile खरीदा है उसमें भामाशाह ऐप है वो इंस्टॉल कर उसमें आप अपने भामाशाह कार्ड का स्टेटस देख, देख सकते हैं या फिर अपने परिवार की डिटेल है वो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि आपके पास जो jio mobile है या आपने ले लिया है या फिर आपने नहीं लिया है, तो आप पहले से भी देख सकते हैं कि आपको jio mobile में किस तरह से भामाशाह ऐप है वो इंस्टॉल करना है। तो दोस्तों हम आपको जियो के मोबाइल में भामाशाह ऐप है वो इंस्टॉल कर दिखाते हैं। वैसे आप अगर चाहें तो अलग और भी ऐप है वो इंस्टॉल कर सकते हैं, भामाशाह वॉलेट इंस्टॉल कर सकते हैं, भामाशाह खुद का जो ऐप है वो भी इंस्टॉल कर सकते हैं।
या फिर अगर चाहें आप तो राजस्थान संपर्क राजमेल डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको अपना स्मार्टफोन है वो रजिस्ट्रेशन करना होगा और अपने स्मार्टफोन रजिस्ट्रेशन करने पर आपको पाँच सौ रुपये दूसरी किस्त है वो आपके खाते में जमा हो जाएगी। और ये आवश्यक है कि मोबाइल नंबर आपके परिवार के किसी सदस्य के नाम से ही हो। दोस्तों आपके जो भामाशाह कार्ड में आप जो नंबर दिए गए हैं उसी नंबर से आपको ये ऐप है वो रजिस्टर करना है, इंस्टॉल करना है। दूसरे नंबर से अगर आप इंस्टॉल करेंगे तो आपको पैसे नहीं मिलेंगे। दोस्तों आप जब भी ये ऐप इंस्टॉल करें तो आप है वो मोबाइल नंबर वही दें जो आपके भामाशाह में जुड़े हुए हैं, चाहे वो मुखिया के हो या फिर किसी सदस्य के हो। मोबाइल नंबर वही होना चाहिए जो भामाशाह में जुड़ा है, भामाशाह में ऑलरेडी से पहले से रजिस्टर्ड है। और दोस्तों जो आप ऐप में नंबर देंगे वो भामाशाह के जो परिवार हैं उन्हीं के नाम से सिम होनी चाहिए, दूसरे के नाम से नहीं होनी चाहिए। और दोस्तों ध्यान देने वाली बात है, भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के अंतर्गत राशन लेने वाले भामाशाह कार्डधारी परिवार ही पात्र होंगे। दोस्तों जिनको गेहूं मिलता है वही पात्र होंगे। अगर चाहें तो बिना गेहूं मिलने वाले भी मोबाइल है वो खरीद सकते हैं, लेकिन उनके खाते में वो पैसे नहीं आएंगे हजार रुपए। वो अगर खरीदना चाहें तो अपनी जेब से खरीद सकते हैं। दो नंबर पॉइंट पर बात करें तो लाभार्थी कहीं से भी अपनी पसंद का किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन और किसी भी कंपनी की मोबाइल व इंटरनेट सेवाएं ले सकते हैं। दोस्तों अगर आप चाहें तो जियो मोबाइल वो खरीद सकते हैं या फिर अन्य कोई भी मोबाइल खरीद सकते हैं। इसमें ये कंपलसरी नहीं है कि आप जियो ही खरीदें, लेकिन अगर देखा जाए तो जियो का मोबाइल वो फिलहाल सस्ता है। तो आपके पैसे लगते हैं वो लगभग सौ रुपये लगते हैं और सौ रुपये में आपको एक मोबाइल मिल जाता है और हज़ार रुपये वो आपके खाते में रिफंड कर दिए जाते हैं। इस तरह से आप है वो सौ रुपये में मोबाइल खरीद सकते हैं। तो जियो का मोबाइल है वो स्मार्टफोन भी है, फोर जी भी है, उसमें इंटरनेट भी अच्छा चलता है, तो आप जियो का मोबाइल है वो खरीद सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी से मोबाइल है तो उसमें भी आप ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर जियो के मोबाइल में ही ऐप इंस्टॉल कर दिखा रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भाई हैं जिनको ऐप इंस्टॉल नहीं करना आता है या फिर किसी को ऐप इंस्टॉल करना आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि अपने जियो के मोबाइल में ऐप इंस्टॉल किस तरह से करना है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी देख रहे हैं ये जियो मोबाइल का बॉक्स है, आप देख सकते हैं इत-, इतने सारे इसमें फंक्शन दिए गए हैं। जियो है, जियो सिनेमा है, म्यूजिक है, जियो फोन के फीचर भी यहाँ पर दिए गए और जियो फोन के स्पेस भी दिए गए हैं। तो इसमें जो दो मेगापिक्सल कैमरा है और दो हज़ार एम एच बैटरी है और पाँच सौ बारह एम बी रैम है और एस डी कार्ड है वो आपका एक सौ अट्ठाईस जी बी तक सपोर्ट कर सकता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपके पास भी एक बॉक्स होगा, आप जियो मोबाइल खरीदेंगे या फिर आपने खरीद लिया है। इसमें आपको एक चार्जर भी मिलेगा इसका। तो आप देख सकते हैं इस, इसी तरह से आपके पास भी एक मोबाइल है। तो इसमें आपको एक भामाशाह नाम का ऐप है, उसे डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है और उसमें आपके भामाशाह नंबर है वो रजिस्ट्रेशन करना है। तो इसी तरह से आपको है वो दूसरी किस्त पाँच सौ रुपये मिल जाएगी।
और पहली किस्त है वो ऑटोमेटिकली आपके खाते में आएगी, इसका कोई प्रोसेस नहीं है, ऑटोमेटिक आपके खाते में आएगी। और और भामाशाह डिजिटल परिवार योजना का लाभ है वो एक करोड़ परिवार को दिया जाएगा। तो आप सभी देख सकते हैं आपके सामने जैसे ही आप मोबाइल ओपन करेंगे उसके बाद में आप बीच का बटन जो ऑप्शन है मेन्यू का उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऐप मिलेंगे, उसमें आपको क्लिक करना है जियो स्टोर। जैसे ही दोस्तों आप जियो स्टोर पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑल ऐप है वो ओपन हो जाएंगे, जैसे Jio cinema, Jio cloud, PDF viewer, इस तरह से आप देख सकते हैं कि आपका जो भामाशाह का है वो यहीं पर है। तो आप देख लें ये भामाशाह का ऐप है। तो इसमें आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में आप जैसे इस पर इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और लगभग है वो बीस तीस सेकंड लेगा, डाउनलोड हो जाएगा। और डाउनलोड होते ही आपसे ओपन पर पूछा जाएगा तो आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे, ओपन करते ही आपको अलाउ करना है। ये आपकी सिक्योरिटी के बारे में पूछ रहा है तो आप अलाउ कर दें। उसके बाद में इनरोलमेंट डिटेल, दोस्तों इनरोलमेंट डिटेल आपको साइन इन होना पड़ेगा भामाशाह में, इसलिए इसमें आपको डिटेल डालना जरूरी है। और भामाशाह फैमिली आईडी है वो डालनी जरूरी है, चाहे वो इनरोलमेंट डिटेल हो या फिर भामाशाह आईडी हो, एक ही बात है। इसमें आपको अपने भामाशाह अकाउंट की आईडी, आधार आईडी और मोबाइल नंबर, तीन चीज आपको डालनी होगी। अगर आप चाहें तो इनरोलमेंट डिटेल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको भामाशाह के जो नंबर है या आईडी है या फिर उसके बाद में आधार, अगर आप चाहें तो आधार और भामाशाह से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप चाहें कि भामाशाह और मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो इसमें आधार और मोबाइल नंबर है वो ऑप्शनल है। तो अगर आप अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आप मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपके पास मोबाइल नंबर नहीं है तो आधार नंबर डालकर लॉगिन कर सकते हैं। इसी तरह से आप यूट्यूब, मैप, भामाशाह इस तरह से आप देखेंगे तो लास्ट में आपको भामाशाह है वो मिल जाएगा। और दोस्तों आप जियो स्टोर से और भी बहुत सारे ऐप हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, हॉटस्टार है। तो इसी तरह से आपने बहुत सारे ऐप है वो इंस्टॉल कर सकते हैं, जितना आप चाहें उतना कर सकते हैं। और यहाँ से आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, लेकिन आपको अनइंस्टॉल नहीं करना है, अपने भामाशाह को डाउनलोड कर लेना है। उसमें आप उसमें आपके जो भामाशाह आईडी है वो डालना है, आपके आधार नंबर या फिर आपके मोबाइल नंबर, दोनों में से एक डालकर लॉगिन होना है। लॉगिन होना अनिवार्य है दोस्तों, अगर आप लॉगिन नहीं होंगे तो दूसरी किस्त है वो आपको नहीं दी जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से आप अपने मोबाइल में भी ऐप इंस्टॉल करें भामाशाह, या फिर आपके पास दूसरा मोबाइल है पुराना तो उस पर भी आप ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। और दोस्तों आप सभी के लिए एक मेरा सुझाव है, आप जहां पर भी अपने ई के वाई सी करवाएं वो जानकार होना चाहिए, या फिर आप जो भी मोबाइल खरीदें जियो स्टोर से खरीदें या फिर ई मित्र से खरीदें, क्योंकि आजकल है वो लूटने वाले या फिर ठगी करने वाले बहुत घूमने को मिलते रहते हैं। तो इसलिए आप है वो अपने जियो स्टोर से खरीदें या फिर ई मित्र वाले से खरीदें या फिर आप जिसे जानते हैं उनसे ही मोबाइल खरीदें। और दोस्तों, भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत अगर आप मोबाइल खरीदते हैं तो आपको आधार कार्ड की जरूरत रहेगी और भामाशाह की जरूरत रहेगी। इनकी कॉपी भी आपको नहीं देनी है, वो फोटो खींच स्कैन कर लेते हैं। तो इसमें आपको किसी को अकाउंट नंबर नहीं देना अपना और ना ही किसी प्रकार का आपसे फिंगर स्कैन करवाया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप सावधान रहिए, किसी भी अनजान व्यक्ति से कोई ई के वाई सी मत करवाइए, क्योंकि दोस्तों आपके अकाउंट से आपके आधार नंबर है वो लिंक हुए हैं तो आपके पैसे हैं वो निकलने में टाइम नहीं लगता है। इसलिए आप अपने अकाउंट नंबर है वो अनजान व्यक्ति को ना दें, अपने बैंक अकाउंट की डिटेल है वो अपने पास सुरक्षित रखें। आपको मोबाइल खरीदते समय कोई भी बैंक डिटेल है वो नहीं पूछी जाएगी, आपका आधार कार्ड या फिर भामाशाह कार्ड है उन्हीं के द्वारा आपको मोबाइल दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।